हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है इस मैं सरभ जी सिंग आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल फ्री वीज़ एडवाइजर पर दोस्तों खबर सच्ची है तो ही अच्छी है यह हमारा लोगों है और आप आप जानते हैं हमने जितनी भी आप तक आपको इंफर्मिशन दी है वह अपने आप में माइस्टोन बन चुकी है बहुत सारे लोग उसके लिए हमें प्रेज करते हैं और हमें बहुत सारे कमेंट भेजते हैं आप सब लोगों का धन्यवाद अगर आपने चैनल को कर लेजिए लाइक कीजिए शे कीजिएद्ब हैं कि अच्छी खबर हमेशा अच्छी चीजे हमेशा दोगतर पहूंचनी चाहिए तो दोस्तों पिछले दो वीडियो जो है हमारे पहले वीडियू में ने आपको इनके कंट्री के अंदर अप्लाई कर सकते हैं शाइनगान कंट्री के अधर वीजा के लिए और दूसरे मां तो अपने आप या कोई जिनको knowledge नहीं होती उन जो agents होते हैं उनके जरीए apply कर देते हैं लेकिन दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि आप खुद से apply कीजिए बैसे बहुत खुश होती है कि अगर applicant खुद से ही अपने सारे efforts करता है तो ये बहुत बड़ा एक advantage है आप लोगों के अपने पुर्तकाल का आपने नाम सुना होगा कि पुर्तकाल में work permit की बहुत अच्छी possibilities available रहती है इसके लबा वो अगर documentation के तो PR सबसे पहले पुर्तकाल के अंदर easy मिल जाती है तो अगर वहां तक पहुंचना है तो वहां तक कहुंचने के लिए आपको पुर्तकाल embassy को impress कर करना होता है अपने documentation से अपने status से तो दोस्तों बहुत मुश्किल सी वीजा मिलता है दूसरा है नीदर लैंड नीदर लैंड का वीजा बहुत मुश्किल से मिलता है वह भी उनका जो success rate है बहुत कम है यानि कि आपको बहुत ही genuine जो profile है जिनका जो financial status बहुत अच्छा है जिन और जिनका travel history काफी अच्छा है जिन्होंने भी इरोप में 3-4 बार visit कर रहा उनके लिए भी अच्छा option है कि आप नेदर लैंड के लिए apply कर सकते हैं इसके लिए स्विजर लैंड का वीजा लेना भी बहुत टेड़ी खीर माला जाता है क्योंकि वह भी बहुत ज्यादा lenient न स्विजर लैंड के लिए भी आप थोड़ा सा सोच सकते हैं क्योंकि अगर आपके पास बिल्कुल स्ट्रॉंग रिजन्स है आपकी फाइलिंग अच्छी है आपके विजिट जो हिस्त्री है वो ट्रैवल हिस्त्री है बहुत अच्छी है और आपका financial status बहुत अच्छा है तो अच्छी है कि हमें इस कंट्री के लिए अपलाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए यह बहुत जुरूरी है हमें यह समझना कि हमें इन सब कंट्रीज के लिए वीजा अपलाई नहीं करना चाहिए क्योंकि वीजा रिजेक्शन जो है इन कंट्रीज की बहुत ज्यादा है इनका percentage बहुत ज्यादा success बहुत कम है वो बहुत ज़वन प्रफाइल को ही वीजा देते हैं जैसा अब भी थोड़े दिन पहले नौर्वे ओपन हुआ था नौर्वे ने वीजा देना शुरू किया है लेकिन वो बिल्कुल ही उनको वीजा दे रहे हैं जिनका filing बहुत है या जिनका travel हिस्ति बहुत अच्छा है आपको पता ही होगा कि नौर्वे ने बहुत टाइम से लगब लगब डेर साल जो है इसको बंद रखा है travel को अपने वहां में border को बंद रखा है वो इसका कारणी यह था कि वो कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहते थे अब जो वो कर करना चाहिए यह दो important है कहां नहीं करना चाहिए यह भी बहुत important है इसलिए मैं आप लोगों के लिए इस वीडियो के जरीए आपको बताने कोशिश की है कि आप इन कंट्रीज के अंदर वीजा apply मत कीजिए और इसके लिए मैं दोस्तों कहाना चाहूंगा खबर सची है तो ह बहुत अच्छे त्रीके से हमें प्यार दिया लाइक शेर और सब्सक्राइब करके आपने हमाएं बहुत होसला दिया और उस होसले के बदौलत हम लोग बहुत आगे निकल गए और आज आपके सामने खड़े हैं और इतने confidence के साथ हम लोग वीजा भी लेकर आ रहे हैं आप description में दियेंगे number के उपर संपर कर सकते हैं वो मेरा खुद का number है मैं खुद इसे monitor करता हूँ जितने भी लोग हवारी यहां से जाते हैं हम लोग उन्हें खुद monitor करते हैं जब तो को Canada या अपनी destination तक नहीं पहुंच जाते हैं उनको end तक पूरा पूरा support देते हैं तो मैं हम हमेशा ही यह कहता हूँ कि अगर आपको believe है आप believe करते हैं कि free visa advisor आपके लिए यह कर सकते हैं तो आप हमेशा ही हमें sport करते रहें और चुड़े रहें क्योंकि और भी बहुत मैं informatory videos लेकर आपको लोगों के सामने आने वाला हूँ और अगर आप subscribe कर लेंगे तो सबसे पहले आपके पास पहुंचेगी और वो खबर आप तक अगर पहुंचेगी तो मेरा मकसद सिद्ध हो जाएगा कि मैंने सही information सही लोगों तब पहुंचा दी दोस्तों इनी शब्दों के साथ बहुत-बहुत धन्यवाद आप लोगों का प्यार देने के लिए तो इतना ही कहना चा झाल